तो एक बार फिर बाहु बली पुरु सांसत पपु यादो अपने पुराने मुद्दे की ओर लौट रहे हैं। ये हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि जन अधिकार पार्टी के सुप्रीमो पपू यादो ने हेल्थ इसू को लेकर एक बार फिर मोर्चा खोलने का एलान किया है। अच्छे डॉक्टर बदनाम हो रहे हैं। करने की दिशा में भी आंदोलन की सुरुवात होगी। उन्होंने कहा कि चिकित्सा सेवा के मामले में पूरी तरह से मेडिकल काउंसिल आफ इंडिया का जो मानक है इस पर कारे होना चाहिए। आपको बता दे कि पप्पु यादों ने एक वक्त में बिहार की चर्मराती हिल्थ सिस्टम के खिलाफ आवाज बुलंद की थी। उन्होंने ना सिर्फ सीमान चल बलकि पटना तक इसके खिलाफ संघर्स किया और रातो रात लोगों के जहन में उतर गए। हलाकि इस दोरान पप्पु यादों पर बाहु बली दबंग जैसे टैग भी लगे और उन्हें कानूनी पचड़े में भी पढ़ना पड़ा। इन छेतर में कोई फैक्टरी नहीं है लोगों का यहां से पलायन होता है बार की विभीसिका भी एक बड़ी परिसानी है इसलिए घेरा डालो डेरा डालो आंदोलन चलेगा जरुरत पड़ी तो बिहार बंद भी होगा पूरी तरह से इन मुद्दों को लेकर आर पार की लड होती है पूर्णिया एरपोर्ट को लेकर लंबी लडाई लड़ी गई उन्होंने कहा कि पूर्णिया एरपोर्ट पर मेरी जोतिरा दित्य सिंधिया से लगातार बात हुई है उम्मीद है चुनाओं से पहले फरवरी मार्ज तक देश के हिस्से से यह एरपोर्ट जुड़ बता दें कि साल 1990 में विधायक बनने के बाद पप्पु यादो पांच बार लोगसभा के सदस्य रहें पहली बार 1991 में पूर्णिया से निर्दलिय चुनाओं लड़े और जीत हासिल की इसके बाद 1996 और 1999 में भी वह पूर्णिया से ही निर्दलिय सांसत बने 2004 में लालू प्रशाद यादो ने उन्हें मधेपूरा से आरजेडी का टिकट दिया और वह चौथी बार जीते 2008 में उन पर हत्या का आरोप साबित हो गया और उनकी सदस्यता रद हो गई 2013 में पटना हाई कोट से रहत मिलने के बाद पपू यादो फिर पांचवी बार 2014 में आरजेडी के टिकट से मधेपूरा से चुनाओ लड़े और पांचवी बार जीते 2015 में तेजस्वी यादो की बयानबाजी के बाद वह खफा हो गए और आरजेडी से दूरी बनाकर अपनी जन अधिकार पांचवी बनाई 2019 में उन्होंने अपनी पांचवी से चुनाओ लड़ा लेकिन हार गए अब 2024 लोगसभा चुनाओ में पपू यादो ने पूर्णिया लोगसभा से चुनाओ लड़ने का एलान किया है उनकी लगातार कोशिस है कि वह महागडवनन का हिस्सा बने लेकिन फिलाल यह मुमकिन होता नहीं दिख रहा है झाल जोगसभा से चुनाओ लेकिन होता थादोर्णिया लेकिन होता से चुनाओ लेकिन हान में अज़ादोर्णिया